देखिए, कल से बजट सत्र की शुरुआत होने जा रही है और आज अभी हम बात करने के लिए पहुंचे हैं कांग्रेस के विधायक दल के नेता अजीत शर्मा के पास कि आखिरकार कल बजट सत्र की शुरुआत हो रही है तो मुद्दे क्या होंगे। सर, कल से बजट सत्र शुरू हो रही है, क्या मुद्दे होंगे?
पहले तो आप जान लीजिए कि ये सदन इसलिए बना है, जनता चुन के जिसको भेजती है यहाँ पे उनकी आवाज़ बनने के लिए, उनकी कठिनाइयों को आवाज़ उठाने के लिए, चाहे वो शिक्षा का मामला हो, स्वास्थ्य का मामला हो, अपराध चरम सीमा पर है, रोजगार किसी को नहीं मिल रहा है, गरीबों को मकान नहीं मिल रहा है, ये सारा आवाज़ हर विधायक का काम है सदन में उठाना। और हम लोग तो विपक्ष में हैं, सरकार के नीतियों के खिलाफ ये जो मुद्दा हमने बताया इस पर सारे प्रश्न डाले गए हैं, सब पर सरकार को घेरने का काम करेंगे, उनकी नीति जो है गलत जो है उस पर घेरने का काम करेंगे। और पूरा विपक्ष कांग्रेस पार्टी बिल्कुल जोर तरीके से सरकार के नीतियों के खिलाफ और इतनी आवाज़ उठाएगी, उनको आईना दिखाने का काम करेगी, आप विकास क्या हो रहा है उसको देखिए।
सवाल यह है कि जिस तरीके से महागठबंधन की बात हम करें तो महागठबंधन है या नहीं, पहले ये बताइए।
महागठबंधन तो रहेगा ही ना, विपक्ष में क्या है, सेकुलर पार्टियां जितनी है सब NDA खिलाफ है। हम लोग क्यों जुटे थे एक जगह कि भारतीय जनता पार्टी चूंकि जाति के नाम पर, धर्म के नाम पर देश को बांटने का काम कर रही है, पूरा जो है दस उद्योगपतियों के हाथ रेल हो, हवाई सेवा हो, बैंक हो, सब बेचने का काम स्टार्ट कर दिए। अभी बीपीसीएल पेट्रोलियम से फायदा आता है केंद्र सरकार को, वो बेचने की तैयारी में है, मेदांता उसका टेंडर भी है। तो ये सरकार भारतीय जनता पार्टी को देश को बचाने के लिए हम लोग एकजुट हुए हैं। और विपक्ष का काम है, चाहे वो कांग्रेस हो, राजद हो, सीपीआई हो, माले हो, जो जनता की सरकार की नीतियां खिलाफ हो, जनता के प्रति, चाहे शिक्षा का मामला हो, हम लोग आवाज उठाएं तो सब लोग को आवाज विपक्ष को एक साथ रह के सरकार को घेरने का काम करना चाहिए। लेकिन कांग्रेस अपने बलबूते भी सरकार को घेरने का काम करेगी।
एक सवाल ये है कि नीतीश कुमार हेलीकॉप्टर लाए हैं शराबबंदी को सफल बनाने के लिए, क्या इसको आप कैसे देखते हैं और सदन में क्या इस बात को उठाएंगे?
देखिए, माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कम से कम माने तो शराबबंदी लागू नहीं है पूर्ण रूपेण, ये वो मानते नहीं थे। हम लोग पिछला भी सदन में एक सवाल उठाए तो उन्होंने कहा कि मेरे बारे में कि वो शराब देखिए कि मेंबरशिप में लिखा है, तो भैया हम तो शराबबंदी के लागू करने में हम भी साथ हैं, लेकिन आपके जो पदाधिकारी हैं, उच्च पदाधिकारी, यहाँ पे शराब माफियाओं का एक पैरेलल इकोनॉमी तैयार हो गई है, इसलिए वो अभी तो माने हैं कि शराबबंदी लागू है, तभी तो आप हेलीकॉप्टर से बात कर रहे हैं निगरानी करने का। हेलीकॉप्टर से क्या पता चलेगा, कोई घर में अगर दारू पी रहा है, अगर कोई बैग में अगर ले जा रहा है होम डिलीवरी के लिए, तो आप वो हेलीकॉप्टर क्या देखेगा? हेलीकॉप्टर तो यही देख सकता है ना, जिस दुकान पर खरीदेगा कोई आदमी वहां आप देख सकते हैं, लेकिन घर में पीते हुए नहीं देख सकते। हमको लगता है ये पैसे का दुरुपयोग है, हेलीकॉप्टर से कुछ नहीं होगा। प्रशासन का आपका तंत्र जो है, चाहे एसपी, डीएम।
उस पर कार्रवाई करिए अगर शराब मिलता है, तब देखिए आपकी शराबबंदी लागू होगी। ये हेलीकॉप्टर को पैसा नष्ट मत करके इसको जनता, गरीब के जनता में विकास में लगाइए।
बजट सत्र है, कई ऐसे बिल भी पास कराए जाएंगे जिस जैसे पिछली बार हुई थी पुलिस बिल जो पास हुआ उसमें विधायकों की पिटाई भी हुई, इस बार भी ऐसा हो सकता है।
नहीं देखिए, पिछले जो विधायकों को पिटाई उस पर कोई कार्रवाई अभी तक नहीं हुई है। हमने एक विधानसभा अध्यक्ष को पत्र भी लिखा है, उस पर कार्रवाई करिए, जो पदाधिकारी है उसको दंडित करिए, और नहीं करते हैं तो हम लोग 28 से 4 तक यहाँ पर काला बिल्ला लगा के, पट्टी लगा के हम लोग विधानसभा के सत्र में जाएंगे। यह मैंने पत्र दे दिया है, क्योंकि विरोध है कि आप जो जनता चुन के जिस विधायक को भेजती है आवाज बनने के लिए, उसको आप पुलिस पीटती है, उस पर कोई कार्रवाई नहीं होती। इसलिए मैं माननीय अध्यक्ष महोदय से आग्रह किया हूँ, उस पर कार्रवाई करिए, नहीं तो हम लोग काला बिल्ला लगा के विरोध प्रदर्शन करेंगे।
कार्रवाई तो हुई, दो कांस्टेबल को सस्पेंड किया गया।
<laughs> सर, विधायक सदन में कानून बनता है, विधायक कानून बनाते हैं, उस कानून पर प्रशासन चलता है, पूरा bihar चलता है। आप कहते हैं कि विधायकों को पिटाई लग गई या दो कांस्टेबल सस्पेंड हो गए, बिना किसी उच्च पदाधिकारी के आदेश का कांस्टेबल को ताकत है किसी पर विधायक पर हाथ चलाने का? क्या यही प्रोटोकॉल है? इस पर कार्रवाई होनी चाहिए, मैंने लिखा है। अब माननीय स्पीकर साहब क्या करते हैं देखिए, हम लोग उसका विरोध करेंगे।
चलिए, 25 तारीख से बजट सत्र शुरू होना है और इन्होंने कह दिया है कि जिस तरीके से पिछली बार बजट सत्र के दौरान विधायकों की पिटाई हुई थी और इस बार हम अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है, तो ये लोग पट्टी बांधकर जो है विरोध जताएंगे। उसका देखना है कि आखिरकार क्या कुछ होता है सदन में। बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।